रतलाम में लगतार कुरोना संक्रमन अपना कहर बरसा रहा है रोज कुरोना के 130 से जादा लोग कुरोना पॉस्टिव हो रहे हैं ऐसे में लोगडाउन का पालन करवा रही पुलिस सडकों पर है वहीं अपराद पर नियंत्रण में लगी है इसके लावा काई मामलों में आरोपियों की तलाशी और धरपकड के लिए भी पुलिस को कई जगाओं पा जाना पड़ा है ऐसे में रतलाम पुलिस बड़ी संक्या में कुरोना की शिकार हो रही है पतादे रतलाम में अदिकारियों सहित 78 पुलिस कर्मी कुरोना पॉस्टिव है जोने आइसुलेट कर रुपचार किया जा रहा है हलांकि अब तक किसी पुलिस कर्मी की गंभे रिस्तिती नहीं है लेकिन स्पी ने अब पुलिस जवानों के सौस को देखते हुए जांच बड़ी संक्या में पुलिस जवानों की करवाई है करीब 1000 से जाता पुलिस कर्मी की कुरोना की जांच करवाई है जिसमें भी अभी 500 पुलिस जवानों की जांच रिपोर्ट आई है उसमें से 78 पुलिस कर्मी अब तक वोस्टे पाए गए हैं वही पासों के करीब और जांच रिपोर्ट आना बाकी है शहर जहां जहां ज्यादा कोरोना पॉजिटिव के सिदे वहां पुलिस लगाया गया जैसे बतलाम प्रॉपर या जावरा में भी चारुत रतना का बंदी की इसके लाव सेक्टर मोबाइल भी लगाया गया है और रूटीन क्राइम भी तमाम तरही चल लहीं है तो ऐसे में पुलिस को लेकर हो चाहिए हाथ सेनिटाइज करने को लेकर हो यह चुकी पब्लिक के बीच पुलिस को कई बार जाना पड़ता है तैसे पुराने आप राधों में वार्यंटे की तलाश करनी आरोपी गिरफतारी करनी कई जगा सुचनाव पर रेट करने पुलिस जा रही है इसमें करीब 500 क्या स्पर सैंपल्स के रिपोर्ट कर लाए थे जिनमें 34 पुलिस दिकारी कोरोना पॉजिटिव हुए जिसमें 18 पुलिस दिकारी एक ठी ठाने के लोग खड़ा ठाने के ही पॉजिटिव आये हैं और उसमें एक महुता चोकी है जिसमें पदस पांच लोग ज पुदिटिव एक माम